तो क्रिकेट से रिलेटेड आप कुछ पहले बात देखें यहाँ पर कि एक बल्लेबाज शॉट खेल रहा है और फील्डर ने कैच कर लिया। देखो बॉल गति से आ रही है और फील्डर ने कैच कर लिया, ये आउट हो गया, ठीक है। लेकिन इस क्रिकेट से रिलेटेड दोबारा देखिए आप, बल्लेबाज शॉट खेला और आगे क्या होगा कि इसने शॉट खेला तो फील्डर ने कैच कर लिया, बॉल गति करती हुई जा रही, बॉल का कुछ मास भी होगा और फील्डर ने क्या कर लिया, कैच कर लिया। उसके हाथ में क्या लगेगा, कुछ फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आए jeemain 2006 में। तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं अपन। A player caught a cricket ball of mass 150 gram moving at a rate of 20 meter per second. If the catching process is completed in 0.1 second, the force of the blow exerted by the ball on the hand of the player is equal to। अच्छा, तो क्वेश्चन में क्या बताया गया है कि एक प्लेयर क्या कर रहे हैं, कैच कर रहे हैं किसी बॉल को, बॉल का वजन बता रखा है, बॉल कितनी स्पीड से आ रही है वो बता रखा है और टाइम कितना बता रखा है पूरी प्रोसेस में, कैचिंग प्रोसेस में 0.1 सेकेंड का। तो जो प्लेयर है उसके हैंड में कितना फोर्स लग रहा होगा, सेम वही बात जो भी मैंने आपको वीडियो में दिखाया है ये वाले में। तो फिर देखते हैं फोर्स होता क्या है। फोर्स होता है change in momentum divided by D T, यानी कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप एफ एक्सटर्नल जो होगा D P divided by D T होगा। यहाँ डी पी का मतलब क्या है, डी पी का मतलब है चेंज इन मोमेंटम, संवेग में परिवर्तन डिवाइडेड बाई जितना टाइम लग रहा है डी टी, है ना। तो अपन को डी टी की वैल्यू पता है 0.1 सेकेंड, लेकिन चेंज इन मोमेंटम पता नहीं है। और जब तक चेंज इन मोमेंटम नहीं आएगा एफ एक्सटर्नल नहीं आएगा। तो चेंज इन मोमेंटम कैसे निकालते हैं, पहले फाइनल मोमेंटम निकाल लीजिए, इनिशियल मोमेंटम निकाल लीजिए, दोनों को घटा दीजिए। और मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, है ना। ये किसका फॉर्मूला होता है, मोमेंटम का। तो पहले अपन निकालते हैं इनिशियल मोमेंटम, फिर निकालेंगे फाइनल मोमेंटम, फिर दोनों को घटाते हैं, डीपी की वैल्यू आ जाएगी और डीपी डिवाइड बाय डीटी करते हैं एफ की वैल्यू भी आ जाएगी। तो पहले अपन निकालते हैं इनिशियल मोमेंटम। देखिए यहाँ पर कोई बॉल है, बॉल जा रही है पहले तो कुछ वेलोसिटी से जा रही है ना। तो बॉल जो है, बॉल का मास कितना है, जीरो एक सौ पचास ग्राम ही, यानी कि अगर मैं केजी में कन्वर्ट करना पड़ेगा तो डिवाइडेड बाय एक हज़ार कर दूंगा मैं आगे, है ना। वेलोसिटी क्या है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है इसकी स्पीड। तो इनिशियल मोमेंटम क्या होगा, इनिशियल मोमेंटम, मोमेंटम होता क्या है, मास इंटू इसका स्पीड जो है ना, वेलोसिटी जो है, मास कितना होगा 150 डिवाइडेड बाय 1000, क्योंकि ग्राम को केजी में कन्वर्ट करना है अपन को, और इंटू वी, वी की वैल्यू कितनी है, 20 है। तो इनिशियल मोमेंटम जो अपने पास आएगा वो होगा 3 न्यूटन सेकेंड। फाइनल मोमेंटम चलते हैं।
तो देखिए फील्डर ने क्या कर लिया, कैच कर लिया, यानी कि बॉल की स्पीड फाइनल जाके कितनी हो गई है, जीरो हो गई है। तो फाइनल मोमेंटम भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जीरो क्यों होगा, क्योंकि मास को जब अपन इससे मल्टीप्लाई करेंगे जीरो से जो स्पीड होगी तो फाइनल मोमेंटम जीरो हो जाएगा। तो मैं क्या कह सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ कि फोर्स जो होगा, दूसरा पेन ले लेते हैं, जो फोर्स होगा, जो फोर्स होगा that will be equal to D P divided by D T, है ना। तो अगर मैं डी पी की वैल्यू निकालूँ तो फाइनल तो जीरो हो गया और इनिशियल तीन था, डिवाइडेड बाय टाइम, टाइम की वैल्यू कितनी थी जीरो पॉइंट एक सेकेंड। तो जो फोर्स की वैल्यू मेरे पास क्या आ चुकी है बच्चा पार्टी, तो जो फोर्स होगा that will be equal to क्या होगा, फोर्स जो होगा वह होगा, अगर इसको मोड ले ले तो तीन में लिख सकता हूँ, मोड माइनस प्लस मतलब दोनों मोड में क्या हो जाता है, माइनस को अपन प्लस की तरह ट्रीट कर सकते हैं क्योंकि मैग्नीट्यूड ले रहे हैं अपन, डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट वन, यानी कि आंसर होगा थर्टी न्यूटन। तो ऐसा ऑप्शन है क्या, देखिए ज़रा ऐसा ऑप्शन है क्या थर्टी न्यूटन का? हाँ जी, option number C will be the correct answer. Answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी अपना आंसर होगा। Thank you.